Welcome back to my channel guys, mix like a master. और आज मैंने एक पोल डाला था कि कौन से टॉपिक पे आज वीडियो बनाई जाए। वो तीन पोल थे Myths About Mastering और mastering with stock plugins and sampling, और सबसे ज़्यादा वोट आए थे Myths About Mastering, और आज हम उसी टॉपिक को डिस्कस करेंगे। तो जो पहला मिथ है वो ये है कि काफ़ी लोगों को ऐसा लगता है कि mastering के बाद हमारा गाना बहुत अच्छा साउंड करने लगेगा और पता नहीं क्या चेंजेस हो जाएंगे mastering के बाद हमारे गाने में, लेकिन ऐसा कुछ नहीं है। आ, सबसे इम्पोर्टेंट mixing है। mastering में सिर्फ आपका गाना लाउड होगा रिलीज़ रेडी करने के लिए। ऑब्वियसली जो फ्रिक्वेंसीज़ हमें डिस्टर्ब कर रही हैं उनको हम कंट्रोल ज़रूर करेंगे, लेकिन mastering का जो मेन काम है वो है सिर्फ गाने को लाउड करना रिलीज़ रेडी बनाने के लिए। Mastering is like cherry on the cake. Cake हमारा रेडी है, चेरी उसमें डाल के उसको सिर्फ खूबसूरत बनाना है रिलीज़ के लिए रेडी। ऐसा कोई चेंज नहीं आएगा mastering के बाद कि आपका गाना मिक्स में अच्छा साउंड नहीं कर रहा और mastering में अच्छा साउंड करने लग जाए, ऐसा कभी नहीं होगा। मेन जो है आपकी mixing, अगर आपकी mixing अच्छी है तो आपकी mastering तभी अच्छी होगी। अगर आपका मिक्स बेकार है और चाहे कोई जितना भी बढ़िया इंजीनियर हो उस गाने को अच्छा साउंड नहीं करवा सकता। So main thing is mixing पे कंसंट्रेट ज़्यादा करो। तो एक और जो मिथ है वो ये है कि हार्डवेयर पे master करने से गाना हमारा digital master से बहुत ज़्यादा अच्छा साउंड करने लगेगा, ऐसा भी कुछ नहीं है। ऑब्वियसली जो mastering कंसोल की जो वार्मथ है या उसका जो कलर है वो तो बेशक आएगा, लेकिन फिर वही बात, अगर आपकी mixing अच्छी है तो आप अगर डिजिटली भी उसको master करते हो तो वो अच्छा साउंड करेगा, और अगर आपकी mixing अच्छी नहीं है तो वो हार्डवेयर पे भी अच्छा साउंड नहीं करेगा। आप हार्डवेयर जैसी साउंड डिजिटल मिक्स और digital mastering में भी अचीव कर सकते हो, तो ऐसा कुछ नहीं है। अगर आपका बजट है तो आप हार्डवेयर mastering करवा सकते हो या फिर अपना हार्डवेयर कंसोल बाय कर सकते हो। तो काफ़ी एक्सपेंसिव है वो, तो स्टार्टिंग में तो नहीं होगा, और ये एक मिथ है। तो 19-21 का फ़र्क है, ज़्यादा फ़र्क नहीं है digital mastering और हार्डवेयर mastering में। और एक और जो मिथ ये है कि लाउड is better, तो ऐसा कुछ नहीं है। आपके गाने के डायनामिक्स ख़राब नहीं होने चाहिए। अगर लाउड करने से आपके गाने के डायनामिक्स ख़राब हो रहे हैं तो लाउड नहीं करना चाहिए ज़्यादा। अपने गाने के डायनामिक्स को बचाओ और वो अच्छा साउंड करे। और क्लिप के बाद अगर वो डिस्टॉर्टेड सा साउंड करता है तो वो बेकार है, लाउडनेस बेकार है। अगर आपका गाना अच्छा साउंड नहीं किया तो कोई फ़ायदा नहीं है लाउड करने का। तो उतना ही लाउड करें कि आपके गाने की जो डायनामिक्स हैं वो ख़राब ना हो। ऑब्वियसली जो lufs streaming platforms ने मांगा है उतने तक ज़रूर आसपास ले जाएं, लेकिन बहुत ज़्यादा लाउड करने की ज़रूरत नहीं है। डायनामिक्स ख़राब नहीं करने हैं हमें।
अगर आप यूट्यूब पे सर्च करो how to master a track तो बहुत सारी वीडियो आएंगी और उनमें एक बात कॉमन होगी कि हर एक ने अपना मिक्स एक्सपोर्ट किया और दूसरे प्रोजेक्ट में डाला और फिर उसको master किया, और ऐसा करने की ज़रूरत नहीं है। अगर आपने गाना किसी और mastering इंजीनियर को भेजना है तब तो आप भेजो, नो प्रॉब्लम। लेकिन अगर आप खुद master कर रहे हो और आपने देखा कि जब मैंने लाउड किया मेरे हाई हैट्स चुभने लगे और मुझे कम करने हैं या मेरी वोकल में एसिस बढ़ गए तो उनको कंट्रोल करना है, तो आपको फिर से मिक्स वाले ट्रैक में जाना पड़ेगा और उसको कंट्रोल करना पड़ेगा। फिर एक्सपोर्ट करोगे, दूसरे प्रोजेक्ट में इंपोर्ट करोगे, तो ये काफ़ी लंबा प्रोसेस हो जाता है। वैसे इतना लंबा भी नहीं है, लेकिन आदमी तीन चार बार करने के बाद फेडअप हो जाता है। ऐसा आपको करने की ज़रूरत नहीं है, आप उसी प्रोजेक्ट में गाने को master कर सकते हो। आप उसकी स्टेम्स को उसी प्रोजेक्ट में एक्सपोर्ट करो और वहीं आप उसको master कर सकते हो। और उससे आपको फ़ायदा क्या होगा, अगर आपको लग रहा है कि मेरी वोकल्स कम हैं, आप बढ़ा सकते हो, तो वापस आपको मिक्स में जाने की ज़रूरत नहीं है। उसी ट्रैक में आपकी वोकल्स हैं, बाकी सारे एलिमेंट्स उसी प्रोजेक्ट में हैं, तो आप वहीं पे कम या ज़्यादा उसको कर सकते हो और आपका बहुत सारा टाइम जो है वो बचेगा। तो आप उसी ट्रैक में mastering कैसे कर सकते हो वो मैं आपको दिखाता हूँ कंप्यूटर स्क्रीन पे। तो ये है मेरा एक प्रोजेक्ट, अपकमिंग प्रोजेक्ट, मैं आपको सुनाऊंगा नहीं, ये मेरा गाना है और मेरी आवाज़ में है। मैं जल्दी इसको पूरा करके रिलीज़ करूंगा। और आप कैसे इसकी mastering इसी प्रोजेक्ट में कर सकते हैं, सबसे पहले जो हमारा मेन master चैनल है, आप सीधे उसमें mastering की प्लगइन्स जो भी आप जैसे भी करना चाहते हो उस पर डाल के सीधा भी इसको master कर सकते हो, क्योंकि जो हमारे सॉफ्टवेयर्स हैं वो इसी तरह से डिज़ाइन है कि इस पूरा गाना एक ही प्रोजेक्ट में हो जाए। लेकिन पता नहीं ये काफ़ी फेमस हो चुका है कि एक्सपोर्ट करके दूसरे प्रोजेक्ट में डाल के फिर उसको master करें। ज़रूरी नहीं है, कर सकते हो, गलत भी नहीं है, ज़रूरी भी नहीं है। तो प्रोज एंड कॉन्स हर एक चीज़ के होते हैं। तो दो तरीके हैं इसको master करने के, एक तो सीधा master चैनल पे अपनी प्लगइन्स डालो और master कर दो। तो जो दूसरा तरीका है वो ये है कि आप अपने सारे स्टेम्स को सिलेक्ट करो और बाउंस इन प्लेस कर दो, वहीं पे आपका सारा ट्रैक सिंगल ट्रैक में बन के आपके सामने आ जाएगा और उस पर आप अपनी प्लगइन्स डाल के उसको master कर सकते हो। बाउंस करने के बाद या रेंडर करने के बाद आपके पास ये मिक्स ट्रैक आ गया है और आप यहीं पे इसको master कर सकते हो। और अगर आपको लगा कि हाँ यार मेरी वोकल्स कम हैं, एसिस हैं, या बेस कम आ रही है या बेस ज़्यादा हो गई है, हाई हैट्स चुभ रहे हैं, तो आपको ऐसा नहीं है प्रोजेक्ट बंद करो, वापस मिक्स में जाओ, फिर एक्सपोर्ट करो, उसमें इंपोर्ट करो, ऐसा नहीं है। तो आप इसको डिलीट करो, अपनी वोकल्स या कोई भी एलिमेंट है उसको सेट करो, फिर से बाउंस इन प्लेस करो, इधर उधर जाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, यहीं पे आपका गाना master हो जाएगा। तो ये थे कुछ मिथ्स जो mastering के बारे में फैले हुए हैं, तो आप इनको इग्नोर करो। तो म्यूज़िक बनाने का कोई हार्ड एंड फास्ट रूल नहीं है कि ऐसे ही बनेगा, ऐसे ही काम होगा। आपको अपना तरीका ढूंढना है और अपने तरीके से काम करो। कोई लकीर के फ़कीर बनने की ज़रूरत नहीं है। अपना तरीका ढूंढो और अपने तरीके से काम करो, तभी आप लोगों से डिफरेंट दिखेंगे। तो ये था हमारा एक छोटा सा वीडियो, और इसी तरह की और वीडियोस देखने के लिए सब्सक्राइब टू my channel, और मिलते हैं किसी और वीडियो में किसी और टॉपिक के साथ। You know.